दोस्तों gk के सवालों जवाब के इस न्यू वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको gk पढ़ना पसंद है तो ये वीडियो खास आपके लिए है। वीडियो काफ़ी मज़ेदार और इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा। पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों में। हमारा पहला सवाल है, बिजली का आविष्कार किस सन में हुआ था? दोस्तों आपको किसी भी सवाल का जवाब पहले से पता हो तो हमें कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। सही जवाब है सन 1672 में। अगला सवाल है, लाफिंग गैस यानी हंसने वाला गैस किसे कहते हैं? सही जवाब है नाइट्रस ऑक्साइड को। अगला सवाल है, इमरजेंसी को हिंदी में क्या कहते हैं? सही जवाब है आपातकालीन। अगला सवाल है, एम्बुलेंस को हिंदी में क्या कहते हैं? सही जवाब है रोगी वाहन। अगला सवाल है, मनुष्य के शरीर का सबसे गंदा अंग कौन सा है? सही जवाब है मुंह। अगला सवाल है, मच्छर झुंड में सिर पर क्यों मंडराते हैं? सही जवाब है शरीर के गंदगी के कारण। अगला सवाल है, दुनिया का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? सही जवाब है गुंजन पक्षी यानी हमिंग बर्ड। अगला सवाल है, भारत में जनगणना की शुरुआत कब हुई थी? सही जवाब है 1872 ईस्वी में। अगला सवाल है, मानव शरीर में बीमारियों को रोकने वाला विटामिन कौन सा है? सही जवाब है विटामिन ए। अगला सवाल है, भारत की आज़ादी के समय भारत की जनसंख्या कितनी थी? सही जवाब है 34 करोड़। अगला सवाल है, किस देश में गाना गाने पर सजा दी जाती है? सही जवाब है नॉर्थ कोरिया देश में। अगला सवाल है, सबसे पहली ट्रेन किस देश में चलाया गया था? सही जवाब है जापान देश में। अगला सवाल है, रीढ़ की हड्डी में कितनी हड्डियां होती हैं?
सही जवाब है तैंतीस हड्डियाँ। अगला सवाल है, इंग्लिश में ई के बाद क्या आता है? सही जवाब है इंग्लिश में ई के बाद एन आता है। अगला सवाल है, खाने की ऐसी कौन सी चीज़ है जो कभी खराब नहीं होती है? सही जवाब है शहद। अगला सवाल है, इंटरनेट पर प्रति सेकेंड लगभग कितने ईमेल आदान प्रदान होता है? सही जवाब है लगभग 24 लाख ईमेल। अगला सवाल है, एक दिन में मनुष्य का दिल कितनी बार धड़कता है? सही जवाब है लगभग एक लाख छत्तीस हजार अस्सी बार। अगला सवाल है, भारत में सबसे ज़्यादा खेती किस चीज़ की होती है? सही जवाब है चावल की। अगला सवाल है, मुंबई के ताज होटल के वेटर को कितनी वेतन मिलती है? सही जवाब है एक से डेढ़ लाख प्रति महीने। अगला सवाल है, इंडियन रेलवे एक दिन में कितना पैसा कमाता है? सही जवाब है 140 करोड़। अगला सवाल है, भारत में सबसे पहले मॉल किस शहर में खुला था? सही जवाब है चेन्नई में। अगला सवाल है, मनुष्य का दिल का वजन कितना होता है? सही जवाब है 250 से 300 ग्राम तक। अगला सवाल है, 15 अगस्त 1947 को जब देश आज़ाद हुआ था उस दिन कौन सा दिन था? सही जवाब है शुक्रवार यानी फ्राइडे। अगला सवाल है, बैंक को हिंदी में क्या कहते हैं? सही जवाब है बैंक को हिंदी में अधिकोष कहते हैं। अगला सवाल है, कौन सा जीव पानी में तो रहता है लेकिन पानी नहीं पीता है? ए मछली, बी केकड़ा, सी घोंघा, डी मेंढक।
सही जवाब है मेंढक। जी हाँ दोस्तों, मेंढक पानी में तो रहता है लेकिन पानी नहीं पीता है। वह अपने स्किन से ही पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है और अपना प्यास बुझाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कितने सवालों का जवाब आपको पहले से पता था हमें कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा।